हुड़क बाजा बाजेला बड़ जोड़ लवंडा नाचेला, हम नाच देखे जाइब मायरे ओही गाना हम नाच देखे जाइब।
इस समय हम मालती चौहान के मायके ये उमरी कला में हैं और इस समय हम उनके घर पे ही मौजूद हैं। मालती चौहान का 23 नवंबर 2023 की मौत हो गई है। यही जानने हम इस गांव में आए हैं कि उनके मौत का आखिरकार राज क्या है। कोई कहता है कि मालती चौहान ने सुसाइड कर लिया, जबकि मायके पक्ष के लोगों का आरोप है कि मालती चौहान की हत्या हुई है, मालती चौहान सुसाइड नहीं कर सकती हैं। 4 बहनों में सबसे छोटी थी, 2 भाई हैं उनके, और यहाँ पे वो रह के पढ़ाई भी की अपना, और यहीं से उनकी शादी हुई मालती चौहान की। तो हम इस घर पे आ गए हैं उनके, और अभी चलते हैं मालती चौहान के पिताजी हैं और उनकी भाभी हैं, उनसे बात करते हैं।
22 तारीख को सवेरे हमारी बात होती है मालती से, कहती पापा मैं ठीक हूँ। फिर 22 तारीख को दोपहर को एक बार और थोड़ी देर के बाद बात होता है, घंटा 2 घंटे बाद, उस कि तुम ठीक हो, अच्छे हो कि नहीं हो?
क्या बात होती है उस टाइम?
कहती हाँ ठीक हूँ मैं। कुछ हमारे पास जब दोबारा फ़ोन होता है, कुछ न्यूज़ वाले आए थे तो कहते इंटरव्यू देने के लिए। मैं कहा इस तरह बात है, कहती पापा रहने दो इंटरव्यू नहीं। उसके पीछे विष्णु खड़ा होकर कहता है बोलो इंटरव्यू मत देना।
अच्छा।
उसके बाद एक वीडियो बनाते हैं वहाँ पे, जिसमें मालती से कहवाते हैं कि कहो मैं अपने दीदी के घर हैं और मैं अपने बाबूजी के साथ आज ससुराल जाएंगी।
हम आप लोग से दोस्तों बता देना चाहते हैं कि अभी हम अपने ससुराल नहीं गए हैं। अभी हम थे अपने बहन के घर, हम अपने मायके से भी चले आए क्योंकि वहाँ मीडिया भाई लोग जाकर मुझे इतना परेशान कर दिए थे कि मुझे वहाँ से भी आना पड़ गया। तो दोस्तों हम यही कहना चाहते हैं कि मुझे छोड़ दीजिए, मेरा ज़िंदगी तो ऐसे भी झंड हो गया है, आप तो मेरे पीछे आप लोग ना पड़िए दोस्तों, प्लीज़ आप लोग से यही रिक्वेस्ट है कि मेरा पीछा छोड़ दीजिए, मुझसे इंटरव्यू ना लीजिए।
इस तरह से ये षड्यंत्र रचता है और ऐसे वो करता तो हमारा बेटा और बड़ी बेटी दोनों का बोलते फ़ोन करते हैं कि तू कहाँ पर है? कहती मैं घर पे हूँ। कहती फिर इसे क्यों बनाई है? तो मालती कहती कि ये विष्णु कहा इस तरह बनाने के लिए ऐसे क्या बोलता है, तो हमें ऐसे बोलना पड़ा कि मीडिया वाले मेरे पास नहीं आएंगे तब जब तू इस तरह बोल देगी। उसके बाद रात में ये उसको फांसी लगा के मारता है कि गला दबा के मारता है, कैसे मार दिया। और वो फ़ोटो साफ नज़र आ रहा है वीडियो में, आज हम देखे हैं, कोई दिखाया नेट पे चल रहा है वो वीडियो कि जिस कमरे में है वो पूरा डेंटिंग पेंटिंग आप देखे होंगे है, और उसमें वो जो फूस वाला लगाया जाता है पावदान का वो भी दिख रहा है साफ है। पीछे उसकी मौसी बैठी हुई है, थाना चौकी इंचार्ज जो हैं वो अपना लेके लिख रहे हैं, सामने ऐसा खड़ा है विष्णु जैसे वो कुछ हुआ ही ना हो।
उसके बाद जो फंदा दिखाया जा रहा पंखे से लटका हुआ, वो बेडरूम है, नीचे बेड उसमें दिख रहा है, आप देखे होंगे वीडियो में बेड उसमें दिख रहा है। उसके सामने बाहर लाश को ला करके रख देते हैं और रखने के बाद हमें फ़ोन करते हैं, हम वहाँ पहुँचते हैं तो प्रशासन वहाँ पहुँच चुकती है, प्रेस वाले भी बहुत से लोग पहुँच चुकते हैं। उसके मुंह पर पूरा एकदम काला सा निशान ये बना हुआ है और ये पूरा ये चीज़ रगड़ा हुआ है। बार बार प्रेरित भी करता था दहेज के लिए कि दहेज ले आओ, क्योंकि मालती की जो शादी हुई थी उस टाइम हमारा आर्थिक जो व्यवस्था स्थिति होता बहुत ख़राब था, क्योंकि मेरी वाइफ किडनी की मरीज थी, तो उसी 2 महीना के दौरान पहले मरी थी।
स्थिति।
तो इसने शादी के लिए बहुत वो करा तो तमेश्वर नाथ मंदिर में ले जा कर के शादी करवा दिए थे। उसके बाद उसको प्रेरित करता रहा और कुछ दिन तक तो जब पैसे पुैसे आना रहा लगा तो थोड़ा सा जो है नरम भाव का हुआ, फिर प्रेरित करता रहा, उसे मारता रहा, गरियाता रहा। मैं कहा चलो कोई बात नहीं,
हाँ, वो मारने पीटने का तो वीडियो काफ़ी वो।
दो प्राणी में ये होता है मियाँ बीवी में, चलो आज नहीं तो कल सेट हो जाएगा। ऐसा नहीं जानता था कि उसकी हत्या ही कर देंगे ये लोग ले जा कर के। अब इसके पीछे कितने लोगों का हाथ है, कितने किस तरह से ये साजिश किया है। ये जो 4 नाम आपको लिए हैं, ये 4 तो इसमें मेन है।
तो अंकल जी, आपने किन लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया है? इन 4 लोगों के खिलाफ?
पहले तो मैं विष्णु के नाम से कराया, उसके बाद फिर मैं सीओ साहब को तहरीर दे के वो एक दरखास्त लिख के ले और ले गया, दे करके आया हूँ, जिसमें अर्जुन वर्मा राधिका का नाम भी है और ये राहुल चौरसिया जो है इसका नाम नहीं शायद उसमें है कि नहीं है, इतना भी अभी मेरा दिमाग नहीं काम कर रहा है। अब अभी थाने जाएंगे तब इन चारों का ही इकट्ठा फिर दोबारा तहरीर देना पड़ेगा मुझे।
पुलिस अभी तक क्या कार्रवाई की है?
पुलिस तो अभी हमारे यहाँ तक नहीं कोई आई है, बस खाली जो भी कोई आ रहा प्रेस वाले आ रहे हैं और जो इधर उधर से संख्या वाले हैं वो ही आ रहे हैं बस।
हाँ, यूट्यूब वाले जो ये सुनाई दिया था, इनकी शादी हो करवा दी थी विष्णु ने या फिर मालती ने शादी कर लिया था अर्जुन नामक व्यक्ति से, ये की कितना सच्चाई है इसमें?
हाँ।
सच्चाई सब कहत रहन शूटिंग वाला सच्चाई द्वारा शूटिंग।
शूटिंग के लिए
हाँ, कहाँ शूटिंग पे लिया गया। अब वो बतावत रहने, वो जानत रहने भाई।
कि ये के बताइए इसे
मालती बतावत रहने कि शूटिंग के बहाना लिया गया रहने और अर्जुन मिलल रहने मतलब विष्णु से।
मिले थे
हाँ, ये बता रहा है। अब दोनों मिलल रहने।
जो समझौता वाला वीडियो डाले थे लास्ट में, जिसके बाद जिस 2 दिन बाद ही मालती की मौत हो गई थी कि अब समझौता हो गया।
हाँ, समझौता ही भइल रहने खैला बाद।
अब तो सुनने में यही आ रहा है कि सुसाइड किए हैं।
क्या लगता है आपको, क्या लगता है वो सुसाइड कर सकती हैं?
जी हाँ।
मतलब किस इसका कैसे, मतलब आप कह रहे हैं कि हाँ सुसाइड कर सकती हैं, इसके पीछे भी कोई कारण होगा ना?
कारण तो यही है कि विष्णुराज किसी और से शादी कर लिए थे।
विष्णु राज किसी और से शादी कर लिए थे?
सुनाई पड़ रहा है, वीडियो में दिखा रहा है।
अच्छा,
तो इसीलिए वो सुसाइड कर लिए।
हेलो दोस्तों, तो अभी हम पहुंच गए हैं संत कबीर नगर ज़िले के थाना मोहौली और जो गांव है काली जगदीशपुर गांव के जहां पे मालती चौहान का ससुराल है। और ये मालती चौहान के हम इस समय स्टूडियो के पास है। ये ब्लू कलर का आप देख रहे हैं जो यहाँ पे मालती चौहान और विष्णु राज अपने एल्बम और भी वीडियो एडिटिंग का काम करते थे। ये स्टूडियो वही है और ये गांव है, आप देख रहे हैं पास ही में उनका घर है। अभी हम उनके घर पे चलते हैं, देखते हैं।
कि जीरो से उनकी जर्नी शुरू हुई और आज 100 पार कर चुकी। कुछ गांव वालों ने बताया कि उनके पति बहुत संघर्ष करते थे, पति पत्नी में प्रेम भी था, कुछ लड़ाइयाँ झगड़ा सबके बीच में होती हैं, हो भी रहा था। इधर बीच में भी कुछ लड़ाइयाँ हो रही थी, वो अपने पापा के घर थी, बाद में सुलह समझौता हुआ, वो यहाँ अपने घर काली जगदीशपुर आई, जहाँ तक मैं जान रहा हूँ, क्योंकि पीएम जहाँ मतलब उनका हो रहा था डेड बॉडी का, वहाँ पे भी हम थे, क्योंकि मैं भी कहीं से जुड़ा हूँ तो मेरा भी काम था वहाँ जा कर के खबर लेना देना। तो यहाँ पे मतलब फिर आए, फिर बाद में पता चलता हुआ एक दिन में आई, रात में पता नहीं क्या होता है, सुबह में उनका फंदे से लटका हुआ शव मिलता है। मतलब ये कहानी जो मैं जानता हूँ, जो मैं तो देखा नहीं हूँ, मतलब सुनी कहानी सोशल मीडिया के ही माध्यम से, वही बात मैं आप लोग को बता रहा हूँ। तो मिलता है, बाद में पुलिस कस्टडी आ जाती है, पुलिस केस बन जाता है, पुलिस डेड बॉडी को ले जाती है। अब ये जांच का विषय है, इसमें कितने लोग मिले हुए हैं, या पति ही हत्या कर दिए या पत्नी सुसाइड कर ली, ये सब तो जांच का विषय है।
तो अभी विष्णु चौहान पकड़े हैं आपके तहत।
अब हम ये नहीं कहा जा सकता है, कोई फोटो में दिखाया है कि ये जेल जा चुका है। बाकी अर्जुन वर्मा और राहुल चौरसिया, राधिका, इनका कोई पता नहीं लग रहा है कि ये कहाँ हैं, पकड़े गए कि नहीं पकड़े गए।
हम संत कबीर नगर थाना महोली में हैं। मालती चौहान केस की जानकारी लेने के लिए हम जब थाने में आए तो यहाँ पर तैनात विनोद कुमार यादव दीवान के पद पे हैं। उन्होंने मौखिक में बताया कि पीड़ित मृतक के पिता द्वारा जो तहरीर दर्ज कराई गई उसके आधार पर घरेलू हिंसा, दहेज प्रताड़ना पे मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और जो मुख्य आरोपी है विष्णु राज, उसको जेल भेज दिया गया है। लेकिन अभी तक पीएम रिपोर्ट पिता को नहीं मिली है। और यहाँ पे दीवान जो तैनात हैं विनोद कुमार यादव, उन्होंने बताया कि वो फांसी लगने से उसकी मौत हुई है पीएम रिपोर्ट में।
के जन्मवा हम आई बार बार हो, मिले है लोग मिले इहे बार हो। हाय रे सोमैया टूटल दिल के और मनवा है आहे सोचल सपनवा रही।
khabar lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।